Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस करेंगे Kulbhushan Jadhav के बारे में। पाकिस्तान की कोर्ट ने इनको जो मिली थी मौत की सजा, कहां पे दी गई थी मौत की सजा? पाकिस्तान की जो मिलिट्री कोर्ट है उन्होंने मौत की सजा सुनाई थी। उसके खिलाफ अपील करने के लिए एक विधेयक पारित किया है कि मतलब ये अपील कर सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे ये नया अपील का जो ये लाए हैं इन्होंने क्यों लाया है, और साथ में भी जानेंगे इस अपील से क्या फर्क पड़ेगा, क्या वाकई Kulbhushan Jadhav की जो मौत की सजा मिली हुई है क्या उसमें कोई एडवांटेज मिलेगा। Let's talk about everything one by one. तो पहले जान लीजिए Kulbhushan Jadhav के बारे में। इनको गिरफ्तार किया गया था मार्च 2016 में। 2016 के मार्च में इनको गिरफ्तार किया गया था। नाउ कहां से गिरफ्तार किया गया? बलूचिस्तान के क्षेत्र से। ये बेसिकली पाकिस्तान का क्लेम है कि हमने इनको बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया। बलूचिस्तान की यदि लोकेशन की बात करें तो ये पाकिस्तान आप देखेंगे तो यहां पे पाकिस्तान का जो पश्चिमी क्षेत्र है ये बलूचिस्तान का क्षेत्र है। ये क्षेत्र कौन सा है? बलूचिस्तान का एरिया है। हालांकि बलूचिस्तान में पाकिस्तान के अगेंस्ट में इंसर्जेंसी एक्टिविटीज में चल रही है। बलूचिस्तान के लोग इसमें पाकिस्तान में रहना पसंद नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे एंटी पाकिस्तान यहाँ पे स्लोगन भी चलते रहते हैं और साथ में लोग बेसिकली इनका जो झुकाव है पाकिस्तान की तरफ थोड़ा कम है। इसीलिए कहा जा रहा था कि यदि बलूचिस्तान में रेफरेंडम करा लिया जाए तो शायद हो सकता है वो पाकिस्तान से अलग होने की बात करें। Anyway that's different matter, we are not here to discuss about that thing. लेकिन सबसे महत्वपूर्ण मामला यह है कि यहां पर पाकिस्तान का कहना यह है कि इनको बलूचिस्तान से हमने गिरफ्तार किया, ये वहां पर स्पाई कर रहे थे, स्पाई मतलब जासूसी कर रहे थे, और इसके चलते पाकिस्तान की मिलिट्री कोर्ट ने इनको डेथ सेंटेंस अवार्ड किया है, मतलब मौत की सजा सुनाई है। अब देखिए मामला क्या है, यहां पे भारत ने कहा है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं था, ये हमारे फॉर्मर नेवी ऑफिसर हैं, हमारे मतलब नेवल ऑफिसर हैं नो डाउट, लेकिन इनको वहां से किडनैप किया गया। कहां से किडनैप किया गया है? इनको ईरान के पोर्ट चाबहार से किडनैप किया गया है। यदि आप यहां पर देखेंगे तो लुक एट दिस वन, यहां पे पाकिस्तान के इस साइड में ईरान है और ईरान के यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर पड़ेगा एक चाबहार पोर्ट, और चाबहार पोर्ट पता होना चाहिए आप लोगों को, भारत ने ये पोर्ट बना के ईरान को दिया है। और यहां पर बेसिकली जो नेवी ऑफिसर हैं कुलभूषण जी, यहां पर प्रॉपर बिजनेस करते थे, यहां पर मतलब इनका खुद का बिजनेस था and he was working over there. तो यहां बोला गया है कि बेसिकली पाकिस्तान ने इनको चाबहार पोर्ट से गिरफ्तार किया है, गिरफ्तार नहीं बल्कि किडनैप किया है, बिकॉज गिरफ्तार तो अपनी टेरिटरी से आप कर सकते हो, लेकिन वहां से किडनैप किया है, बाद में इनको पकड़ के वहां ले गए। तो ये बेसिकली काफी अनफॉर्चुनेट है, भारत ने ये बोला है और पाकिस्तान का कहना बिल्कुल उलट है। नाउ अब बेसिकली मामला क्या है आइए जानते हैं। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने बेसिकली ये बिल लाया। बिल लाने का पर्पज ये बोला जाता है कि भारतीय नेशनल जो है Kulbhushan Jadhav, इनकी हेल्प करने के लिए लाया गया था, लेकिन बेसिकली मामला ये नहीं है। मामला बेसिकली यह है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मामला गया था और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने एक ऑर्डर दिया था पाकिस्तान को। बेसिकली देखिए, यदि किसी भी इंसान को पनिशमेंट मिलता है मिलिट्री कोर्ट में तो प्रॉपर तरीके से उनको अपील करने का अधिकार होना चाहिए वहां की टॉप कोर्ट से, और बेसिकली पाकिस्तान ने इन्हें ऐसा कोई अधिकार नहीं दिया। दूसरा, यहां पर जो पाकिस्तान ने ये सारा सिस्टम रखा Kulbhushan Jadhav के केस में, जितने भी वहां पे इन्वेस्टिगेशन किए वो काफी ओपेक रहे, मतलब उसको बेसिकली बाहर कुछ नहीं बताया, बहुत ही कहते हैं जो ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल ना के बराबर थी, ऐसा इन्वेस्टिगेशन किया गया। तो अपने आप में वो काफी संशय का दायरा बनता है। नाउ पाकिस्तान की गवर्नमेंट की बात करें तो यहां पर उन्होंने बिल लाया है। हालांकि इन्होंने बिल इसलिए लाया because international court of justice ने एक ऑर्डर सुनाया था, उसमें बोला था कि आपको ये लाना ही पड़ेगा, इसके चलते इन्होंने उसको फॉलो करने के लिए ये बिल लाया है। तो अपनी मर्जी से पहली बात ये बिल नहीं लाया है। दूसरी बात, इस बिल के यदि हम बात करें तो यहां पे आपको बता दिया कि मिलिट्री कोर्ट का जो सेंटेंस है, डेथ सेंटेंस है, उसके अगेंस्ट में जो वहां की टॉप कोर्ट है वहां पे अपील किया जा सकता है। मामला बेसिकली ये है। लेकिन पाकिस्तान गवर्नमेंट को यह भी लाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ी अपने देश में, क्योंकि वहां पर बेसिकली देखिए दो वहां पे भी पार्लियामेंट है, तो वहां पे जो अपर हाउस है उसने बेसिकली यहां पर साइन करने से मना कर दिया था। इसके चलते उन्हें ज्वाइंट सेशन बुलाना पड़ा, मतलब संयुक्त अधिवेशन बुलाना पड़ा। अब देखिए यहां पे पता होना चाहिए आप लोगों को, संयुक्त अधिवेशन पाकिस्तान में तीन महीने के अंदर बुलाया जाता है। मान लीजिए तीन महीने के, तीन महीने के बाद बुलाया जाता है। मान लीजिए कोई एक पार्लियामेंट जो है उसने पास कर दिया बिल को, लेकिन सेकेंड पार्लियामेंट जो है वो पास करने से मना करती है। जैसे भारत में जैसे लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा पास करने से मना करती है और तीन महीने का टाइम बीत जाता है, उस कंडीशन में वहां पर ज्वाइंट सेशन बुलाया जा सकता है। भारत में ऐसा नहीं है, भारत में ये टाइम पीरियड जो है वो छह महीने का है। भारत में यदि लोकसभा कोई बिल पास कर देती है और राज्यसभा छह महीने तक बिल पास नहीं करती तो उस कंडीशन में ज्वाइंट सिटिंग बुलाया जा सकता है। लेकिन याद रहे ज्वाइंट सिटिंग में वो टाइम काउंट नहीं किया जाता जिससे पार्लियामेंट सेशन में नहीं है। तो ये भी चीज आपको पता होना चाहिए। Now look at the next point. अब एक्सपर्ट से कहना क्या यह है कि क्या इससे फर्क पड़ेगा? देखिए एक्सपर्ट का कहना यह है कि इस लॉ से कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान के काम करने का तरीका वैसे भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो उसके चलते it will not make big impact. अब यहां पे देखा जाए तो ये जो लॉ है ये लागू करेगा किसी फॉरेन नेशनल को, स्पेशली यदि हम बात करें, अ, इनके बारे में तो यहां पर वो किसी पाकिस्तान के जो हाई कोर्ट है वहां पर रिव्यू के लिए पिटीशन फाइल कर सकते हैं, मतलब अपील कर सकते हैं। तो ये बेसिकली यहां पर है। अब देखिए, अब यहां पे देखा जाए तो इवनली बहुत सारे जो बिल है, अब ज्वाइंट सेशन क्यों लाया गया? ज्वाइंट सेशन इससे पाकिस्तान में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, वहां का पॉलिटिकल कंडीशन जो है वहां पे अपोजिशन जो और गवर्नमेंट के बीच में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, evenly things are not good between these. अब यहां पे ज्वाइंट सेशन जो बुलाया गया, हालांकि बहुत सारे और भी मामले ज्वाइंट सेशन बुलाए इन्होंने, ऐसा नहीं कि एक केवल एक इकलौता मामला है, उन्होंने ज्वाइंट सेशन बुलाया था उस मामले में जब यहां पर इलेक्शन एक्ट 2017 में इन्होंने अमेंडमेंट किया था। अब देखिए इलेक्शन एक्ट 2017 में अमेंडमेंट किया था कि यहां पे भी ईवीएम जो मशीन है इसका इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए भारत में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को काफी क्रिटिसाइज किया गया, बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज किया कि यहां पर जो वोट पड़ते हैं और जो वोट डलते हैं उसमें काफी डिफरेंस रहता है। इसके चलते बाद में वीवीपैट लाया गया। हालांकि यही सिस्टम अब ईवीएम का सिस्टम वहां पाकिस्तान में भी ला दिया गया है 2017 से। तो इसके चलते चूंकि भारत में काफी क्रिटिसाइज किया गया तो वहां भी लोगों ने खूब क्रिटिसाइज किया, तो उसको बेसिकली पास नहीं किया जा रहा था। फिर वहां पे पाकिस्तान के जो गवर्नमेंट है उन्होंने ज्वाइंट सेशन बुलाया था। दूसरा, इसके साथ में जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनको बेसिकली वोटिंग राइट देने की बात थी, तो वहां पर भी देखा जाए तो वहां पर भी ज्वाइंट सेशन बुलाया गया, क्योंकि वहां पे भी एक पार्लियामेंट एग्री नहीं कर रहा था। अब देखिए, आपको पता होना चाहिए हमारे देश में जो एनआरआई हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियन, इनको वोटिंग राइट्स होता है, लेकिन हमारे देश में ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया जो होते हैं उनको voting right as of now नहीं है। पाकिस्तान के लॉ मिनिस्टर ने बताया और ये बिल लेके आए। हालांकि पता होना चाहिए, आपको बता दिया था मैंने, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने 2019 में एक जजमेंट सुनाया था, उससे बोला था कि आपको रिकंसिडरेशन रिव्यू करने के लिए आपको अधिकार Kulbhushan Jadhav को देना पड़ेगा, यदि आपने नहीं दिया तो आपके अगेंस्ट में एक्शन लिया सकता है। और इसके चलते यहां पर पाकिस्तान ने यह बिल लाया है, इंट्रोड्यूस किया है। तो ये थोड़ा सा चीज आप लोग याद रखेंगे, बाकी चीजें ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं। नाउ इंडिया की बात करें तो इंडिया ने ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में अप्रोच किया था। हालांकि यहां पे हमारे इस समय जज हैं जिनका नाम है जस्टिस दलवीर भंडारी। आपको नीचे कमेंट कर बताना है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में किसी भी जज का जो टेनर होता है, कार्यकाल होता है, वो कितने साल का होता है, ये आप लोग कमेंट करके बताएं जरूर नीचे कमेंट करके। इसके अलावा बात करें तो यहां पे इसके चलते पाकिस्तान ने बेसिकली जो obligations international court of justice के द्वारा दिए गए थे उसको फॉलो किया है, तो कोई इसमें नई बात नहीं है। अब देखें तो ये जो चीज पाकिस्तान की जो कोर्ट है, मिलिट्री कोर्ट ने सोचिए डेथ सेंटेंस दिया है, और कमाल की बात है वहां पे अपील करने का अधिकार तक नहीं दिया था। अब देखा जाए तो सीधा का सीधा जो वियना कन्वेंशन है इसको अपोज करता है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वियना कन्वेंशन का चार्टर साइन कर रखा है लेकिन उसको फॉलो नहीं कर रहा है, और इसके चलते आईसीजे ने, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने यहां पर रूलिंग दिया था कि आपको ये फॉलो करना पड़ेगा, यदि आप फॉलो नहीं करते तो आपके अगेंस्ट में एक्शन लिया सकता है। अब वियना कन्वेंशन में बहुत सारी चीजें हैं कि यहां पर काउंसलर जो रिलेशन है, मतलब प्रॉपर तरीके से यदि किसी को आप गिरफ्तार करते हैं तो उसको प्रॉपर तरीके से, अब इसका आर्टिकल 36 यहां पे बोलता भी है कि जो होस्ट कंट्री है उसको एक इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी उस सिटीजन के एम्बेसीज को। मतलब सपोज करिए यदि आप इंडियन को गिरफ्तार करते हैं पाकिस्तान में तो आपको जो इंडियन एम्बेसी है पाकिस्तान में उनको इन्फॉर्म करना पड़ेगा, और प्रॉपर तरीके से इन केस इन्फॉर्म नहीं करते तो यहां पर यदि वो रिक्वेस्ट करते हैं, Kulbhushan Jadhav जैसे रिक्वेस्ट करते हैं, तो पुलिस को प्रॉपर तरीके से आपको यहां पर फैक्स भी करना पड़ेगा, किसको, एम्बेसी को। इसके अलावा यदि हम देखें दूसरे साइड में, या सेकंड साइड हम देखें तो Kulbhushan Jadhav के अगेंस्ट में, अब देखिए Kulbhushan Jadhav को इन्होंने गिरफ्तार तो कर लिया, पहली बात तो इन्होंने इन्फॉर्म नहीं किया, और जब इन्फॉर्म किया भी तो वहां पे काफी क्रिटिकल सर्कमस्टेंसेस में सारा प्रोसेस चलाया। जब Kulbhushan Jadhav जब मिला, इनकी मुलाकात हुई हमारे देश में, हमारे देश से जब काउंसलर वहां पे गए तो देखा तो यहाँ पे Kulbhushan Jadhav काफी डिफरेंट कंडीशन में थे। उनकी जो मदर हैं या वाइफ हैं शायद आई गेस, वो वहां पे गई थी, तो उसके बाद वो काफी क्रिटिकल कंडीशन में थे, मतलब he was not in good condition. जैसे कहते हैं कि उनको नशे में रखा गया, जो भी रखा गया, उनका जो कंडीशन थी बहुत अच्छी नहीं थी। तो ये काफी संशय के दायरे क्रिएट करता है कि पाकिस्तान के जो पाकिस्तान के जो काम करने का तरीका है वो कितना ट्रांसपेरेंट है, how they had been behaving with the Indian national. तो ये अपने आप में एक बड़ा कंसर्न क्रिएट करता है। एनीवे, ये रहा डिस्कशन इसके बारे में। लेकिन आपको यहां पर क्या लगता है कि यहां पर पाकिस्तान को और क्या करना चाहिए? क्या पाकिस्तान, देखिए यहां पर हमारे एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि यहां पे इससे बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको क्या लगता है इंडियन गवर्नमेंट यहां पर क्या, किस तरह से इंटरफेयर इंडियन गवर्नमेंट को करना चाहिए? आपके इस पे ओपिनियन क्या है? What is your opinion that thing? Please do comment below. मुलाकात करते हैं आप उस पर, लेकिन जो नए फ्रेंड्स हैं वो learn services नाम का हमारा Telegram Group फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे क्लासेस की इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है, तो इसके माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। मुलाकात करते हैं आप उस फिर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।